पितर क्यों भरी उदासी है, ये भरी नदी क्यों प्यासी है, हर बार दिशा सुलजाएगा, यह जीवन गंगा काशी है पुरानी घटनाए पुरानी है, हम उनसे केवल सीख ले, बाकी छोड़ ले पुरानी जीवन है, यहां आपदाएं भी कम नहीं है, और संभावनाइं भी कम नहीं है हमें जो अनुभव मिले, उसे सहेज कर रखने में ही हित है, क्योंकि यही अनुभव हमें जीवन में हर मुश्किल का सामना करने की हिम्बत देते हैं मिलना, नमिलना, खोना पाना, ये सब हमारे जीवन के स्तम्भ है, इन सब से हमें दोचार होना ही पढ़ता है, इससे हमें घवराना नहीं चाहिए, बलकि उसका सामना करते हुए आगे बढ़ते रहना चाहिए, आज इसी भाव पर मैं एक कविता पढ़ना चाहता हूँ, और य जोप मनाता है, जब मैंने ये पंक्ती पढ़ी, तो अचानक से मेरे दिमाग में आया, मेरे जहन में आया कि जीवन गिरता उठता है, और ये एक पंक्ती पूरी कविता बन गई, और मैं चाहता था कि ये कविता आपके सामने में रखूँ, तो मेरी कविता का जो शीरसक है, वो है जीवन गिरता उठता है मैं पढ़ना चाहूँगा मेरी यही कफिता दिल फिसले तो समझा लेना, खुद से ही क्या पंगा लेना, ना मुश्किल कुछ भी पालेना, ना मुश्किल कुछ भी खोदेना, ना भले मजधार में हो, ना भी कब इसको जुखता है, जीवन गिर्ता उठता है, भीतर क्यों भरी उदासी है, ये भरी नदी क्यों प्यासी है, भीतर क्यों भरी उदासी है, ये भरी नदी क्यों प्यासी है, हर बार दिशा सुल्जाएगा, यह जीवन गंगा काशी है, जिस पग को मीलों चलना है, जिन पग को मीलों चलना है, एक दो पग किसको चुखता है, जीवन गिर्ता उठता है, जीवन गिर्ता उठता है, थामे सागर ये परवत भी लहरों को देख उचलता है, वीणा का हरतार किसी साधक के लिए मचलता है, यह योग तभी बनता है जब जीवन का खण खण गिसता है, जीवन गिर्ता उठता है, जीवन गिर्ता उठता है, जो नहीं मिला क्या उसका अगम, कोशिश की थी कब तुमने कम, जो रुका नहीं तेरे खातिर क्यों उसके खातिर रुकता है, जीवन गिर्ता उठता है, जीवन गिर्ता उठता है, जीवन गिर्ता उठता है, धन्यवाद. झाल